Hello everyone, welcome to Koster Classes, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं उन बच्चो के बारे में जिनके एक्जाम October November 2022 में होंगे, उन बच्चो का practical का तो hold ticket आज चुका है, अब हम बात कर लेते हैं, hold ticket for theory exam, यानि कि theory exam का hold ticket है वो कब आएगा, उसके confirm date क्या है, तो उसके बारे में बात कर लेते हैं, तो बच्चो confirm date जारने से पहले आप ये देख लिजे, आपका theory का hold ticket किस तरीके साएगा, यहाँ पर आप देख सकते है, hold ticket में उपर लिखा होगा theory, ठीके, और वहाँ पर आपका लिखा होगा, कौन से से सेसन के आप student हो, उसके बाद यहाँ पर आपका enrollment number होगा, आपका नाम होगा, आपके parents का नाम होगा, यहाँ पर QR code होगा, यहाँ पर आपकी photo होगी, main important बात, यहाँ पर आपका exam center होगा, ठीके, कई बार बच्चों को confusion हो जाता है, जो practical का hold ticket center मिलता है, बच्चों को लगता वही exam center है, लेकिन ऐसा नहीं होता, आपका exam center आपको theory वाल date इस तरीके से देऊंगे, subject के नाम और यहाँ पर confirm date दे रखियोगी, इससे आपकी जो यह date है, यह change नहीं होगी, जो date होगी, date seat में क्या होता है, डेट change हो जाती है, ठीके, लेकिन आपके जो hold ticket होता है, उसमें date change नहीं होती, यहाँ पर वो date क्या रहेगी, fix रहेगी, यहा नहीं देखा कि आपकी date seat में 12 October से आपके exam में start है, तो आप यह मान के चलिजिए, 3 या 4 October को आपको hold ticket आ जाएगा, जैसे हो hold ticket आएगा, यहाँ पर वीडियो बना दूँगी, कैसे download करना है, वो बता दूँगी, कोई problem आती है, क्योंकि यहाँ उसके website में problem आती है, अगर problem आ है उत्ती है.